नमस्कर दोस्तो रादे रादे मैं यर्दिंगवाल नन्द। सामने है मादारानी का महतब बाराहिका दुष सिप्रसिद्ध मंद। विसाल शिलाखन्दू से मिल करके उचिफा बने मेरे दाएं बाएं और और इधर देखें यह वाल में नमी है मैं हाथ ऐसे रख रहा हूं कि यहाँ पर और गपारी कहा जाता है मातरानी की कि गबोरी है ये मुख्य मंदिर है मादा बाराही का आप देख सेंदर भवी रूप में इसको सजाया है कि अधी संख्या में यहां पे हैं देखें उधर से लाइन लगी हुई है और यहां से होते हुए यहां गहडवाल खाम के सदसी पहुंच चुक है और यह परित्रमा कर रहे है और इस पासान यह तो में चारों की में दोटो करके मिलती हैं दोटी में एक क्रव दोटो में दूसरे क्रव मिल कर दोस्तों रादे-दे मैं यदंग वाल नंदन करनन होंस्टे मक्तिसर से आप सभी सब्सक्राइब करता हूं अपने YouTube चैनल नंदन करनन होंस्टे में तो आज मैं आपको ले चलने वाला हूं एक अनुव के सफर में यहां से हम लोग जा रहे हैं देवी दुरा बाराही माताजी के मंदिर में जहां पर विश्य सुरुप से रक्साबंधन के दिन बहुत बिश्य में तो उसके भी आपको दर्शन कराये जाएंगे तो चलि हमारे साथ में सुरू करते हैं आज का ब्लॉग को लेकिन इस बीडियो में आपको देवी दुरा धाम के दर्शन करायेımı तो पूरी वीडियो को आप अंतलं तक देखेगा देवी दुरा होता है मता-रणी का शिखर माता-रणी का जो जो डेवी सब्सक्राइब करते हैं. अगर आप हलडवर्वानी के तरप से आथे हैं तो आपको शहर फातक से भोते हुँ डेभी द्रा के लिए प्रस्था ने परिस्तान कर सकते हैं अगर आप अगर तेके आप देवी दुरा के लिए प्रिस्तान कर सकते हैं रोड कंडेशन के बात करें तो रोड बहुत अच्छी बनी होई हैं और देवी दुरा तक की सारी रोडें अलमोडा, चंपाउत और नैनिताल से बहुत ही अच्छी वैल कनेक्टेड रोड यहां पर हैं और कहीं से भी आप आते हैं तो आपको ट्रांस्पोर्टेशन की कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि पसेज और पॉब्लिक टांस्पोर्ट, ट्राइबेट टैक्सी सारी अवेलिबल रहती हैं देवी दुरा में बिसेज सुपसे रक्षा बनन के दिन बिसाल मेले कायजन होता है ये मेला एक मेहनी के लिए चलता है लेकिन रक्षा बनन के दिन बिसेज रूप से यहां पर पाशाणी उद्ध होता है जिसे बगवाल कहते हैं और उसको देखने के लिए लाखों की संख्या में यहां पर दर्शक आते हैं और आज आप देख सकते हैं ये जो भीड है जो वाहन यहां पर खड़े हैं ये सारे के सारे लोग उसी पासाड़ उद्ध को देखने के लिए और मंदिर में दर्शन करने के लिए जा रहें क्योंकि आज बिसेश दिन है बिसेश उट्सव है और बिसेश दर्शन आज माता रहनी के होता है और ऐसा माना जाता है कि रक्षब अनगिन जो भी माता रहनी के दर्शन करता है उनकी गबोरी में और उनके मुख्य मंदिर में तो उनकी सारी इच्छाओं की पूर्ती मातरानी करती है तो हम लोग पहुंच चुके हैं देवी दुरा धाम में सामने आप देख सकते हैं ये इस तरह से सहय को सजाय क्या है ये मुख्य चौरा है यहां से एक रास्ता नीचे जाता है एक रास्ता उपर नीचे वाला रस्ता सीधे मंदिर में जाता है और उपर वाला रस्ता घूम करके मार्केट से उते हुए मंदिर की तरब जाता है यहां पर आप देख सकते हैं मेरी सामने इस तरफ 22 तरफ मेरी जो उंगली के बिलकुत सामने यह मातरानी का मंदिर है चलिए हम घूमते फिरते वह ही के फास्ता है यह मार्केट है देवी दुरा की और यहां पर आप देख सकते हैं दोनों साइट में स्टॉल्स लगे हुए हैं इधर भी हैं और इस साइट में भी मेरी तो अभी हम लोग जा रहे है मंदिर की तरफ यहां से मंदिर करे अभी एक क्लमेटर दूर है तो एक क्लमेटर हमें चल करके जाना है तो चलिए बनेरी हमारे साथ में रक्षया बंदन मेले के आउसर पर तूरे सहर को सजा लिया जाता है एक दुलहन की तरह यहां देख सकते हैं यह मार्केट से छोड़ करके अंदर अला रास्ता है जो सीदे मंदर की तरफ जाता है यहां देख सकते हैं भक्तों की इतनी भारी भीड है और विसेश उपसे आज के दिन दर्शन करने के लिए भारी संख्या में भ वार्यली हम लोग मंदिर के निगट कोँछ चूके हैं और सामने है माँ वारे मंदिर और हम जा रहे हैं हम से मंदिर में अंदर दर्शिन करने के लिए चले आपको भी दर्शिन करते हैं सामने हैं माता राणी का माता बाराही का बिश प्रसिद्द मंदिर जहां पर माता राणी नुवास करती हैं माता बाराही जो हैं भगवान के जो तीसरे प्रमुक अवतार हैं जब प्रत्वी को फिरनक शुक्ति के बड़े भाई हरनाक्ष ने डुबा दिया था तो भगवान ने वारह अवतार लिया था और वारह अवतार की जो सकती है उसी समय से प्रत्वी को वारही के रुप में जाना जाने लगा और भगवान वारही की जो सकती है उनको बारही का जाता है यह मंदिर का मुखी प्रिफ कर दे आए जहां से हम लोग सीद एक गबोरी के अंदर भी जा सकते हैं और सत्थे हम जा आ ले हम लोग गबोरी में गुफ़ा में मतारानी के दरशन करने के लिए तो चलिए आप भी हमारे साथ में, आपको भी listen कराते हैं मातार闌ी के अदिच छितनी बीले यहां पर, सुतनी सारे रश्वत्त के आवा हैं मातारानी के अदिधन निकिर बिसाल आपके मिलने से बनी हैं कर दोग इसके रिचर्च में लगे हुए थे लेकिन कोई भी इसका रिचर्च नहीं निकाल थे क्योंकि मापरानी की सक्की के द्वारा बंद करके यहां पर रुपी है यहां पर शिलायें दिख रही हैं यह बिसाल पथर हैं इतने बड़े-बड़े चत्ताने हैं जो तीन बॉ की तरह हैं यहां पर बिलकुल राउंड से अपना और रुका हुआ है और इधर पीछे की तरफ दिखे दूसरी शिला है और हम जब आगे बढ़ेंगे यहां से प्रवेश कर रहे हैं इधर मेरे बाई साइड में और बाई साइड में और सामने की तरफ तीन सिलाय निखिए यह था से तीनों सिलाय मिल करके बीच में जो कोल बन रहा है उसी रास्ते को यहां पर घुफा बाना जाता है और उसी के अंदर मता रही निवास करती है यहां हम 20 साइड से अंदर प्रवेश करते हैं इस रास्ते से वापिस हम लोग वापिस मंदर की तरफ आता है यह लेख बार में सर्फ एक अदमी ही यहां से प्रवेश कर पा रहा है तो बहुत ही सक्रा रास्ता है तो चलिए आपको मैं दर्शन कर रहता हूँ तो गुफा से होते हुए हम लोग अंदर पहुचाए यहां पे गबोरी कहा जाता है मतरैनी की गबोरी है जहां पे हमेशा नमी रहती है और इतनी फंड़ के यहां पे तो क्योंकि मुझे सपोर्ट के साथ चलना पड़ रहा है, इधर देखते हैं यह सामने, पंडित जी यहाँ पे पूजन करा रहे हैं सभी को, और तिलक लगा रहे हैं, और यहाँ पे मातारानी को नारियल, यहाँ बली के रूप में नारियल उनको चलाया जाता है, और यह सक्त पीट है, जहाँ पे मातारानी की जिसे गबोरी का जाता है, यह तीनों सिलाओं के बिसाल सिलाओं खंड़ के बीच में जो स्पेस बना हुआ है, उस स्पेस में यह मातारानी की गबोरी बनी हुई है, इधर देखिए यह नमी, पानी कितना, किस तरह से इसमें चट्टान में पाने रिस रहे हैं और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ बहुत भीड़ा इसलिए मैं ठीक से आपको दर्शन नहीं करा पाया हूँ तो यहाँ से हम लोग आगे निकल रहे हैं यह प्रशाद चडाकते हुए यहाँ से हम लोग आगे चल रहे हैं और यह रास्ता यहाँ स से रास्ता है इस चठान में से बिल्कुल तीरचा रास्ता है इंसान को पूरा तीरचा जुक करके जाना पड़ता है इसमें तो यहां से हम बाहर निकलते हैं यह गुफा के अंदर से होते हुए रास्ता और यहां से यही रास्ता बाहर निकलता है यहां इस तरह से आप देख स और भारी संख्या में सादु संथ भी यहां पर पहुंचे हुए हैं लेकिन अमोमन यहां पर इतने सादु संथ नहीं रहते हैं तो जब भी आप दर्शन करना चाहते हैं अगर मेले के समय आते हैं तो बहुत अच्छा है लेकिन अगर आप दर्शन आते हैं तो भहवी दर्शन आपको हो जाएंगी और यहाँ से दर्शन दर्शन होका तो यहां पर सही देखिए ऐंगट वैली जहां लिकhा हूए यह शिला और आप यहां से हम आगे बढ़ रहे हैं, भीमसिला की तरफ यहां है एलिकों मेरे सापने की तरफ रास्ता है और यह सीधर भी Eyes Design के जाता है यहां से मेरे साथ में पिंक्वी और साथ में गुग़ाजइंग साथी है, और हम सीधर जाने भीमसिला in Offa चलिए आपको भी ले चलता हूँ भीमसिला में और आपको पूरी कहानी बताँगा कैसे यहाँ पे भीमसिला बनी और क्यों इसको भीमसिला कहा जाता है आप देख सकते हैं सामने इतनी बड़ी बॉल सी है यह पूरी चटान जो बिल्कुल शिखर पर बिल्कुल चटान की तरह से क्योंकि बहुत रिस्की है यहां से पूरी खाई भील को नीचे लिखती है यह आप देख सकते हैं बॉल की तरह यह चक्तान इस शिला खंड के उपर रुकी हुई है और यहां से आगे आप देखिए यह पूरी भीम चिला जिसके उपर अब लोग खड़े हैं और यहां इस शिला खंड में तो यह दरार उसमें उनके परहार से बन लेए थी अब देख सकते हैं पूरी जो शिला खंड नहीं दो भागों में टूटी हुई है तब एक सिरे से लेकर के दूसरी सिरे तक देखेंगे ना ये पूरी दरार एक सिरे से दूसरी सिरे तक पहुंच हुई है तो ऐसा प्राजाते कि भीम जी नहीं यहाँ पर प्राहार किया था उसके कारण ये दरार बन लिए था और यहां बाहर के तरब देख सकते हैं पूरी वैली बिल्कुल नीचे गहरी खाई है अगर कोई यहां से गर जाए तो बचना मामुम्किन है उसका और सामने बहुत यह बहुत खुबसरन नजारा दिख रहा है और देवदार का जंगल है यहां पे चारों तरब यह जेवरार क जंगलों के बीच हम बसा हुआ देवी दुरा सहर यही वह दरार जो भीम जी के प्रहार से बनी और इस सीरे से लेकर कि बिल्कुल उस सीरे तक आप सामने देख सकते हैं पूरा सिला को दो भागाओं बाट दिया अश्या अभी हम लोग मौजूद हैं भीम शिला में मेरे पि पड़ी हुई है यह दरार जो है भीम जी की गदा के प्रहार से ऐसी बोला जाते हैं तो यहां पर प्रतेक्स दुरूप में यह प्रमान भी दिखते हैं वापस हम लोग आ चुके हैं अनंत वैली के पास में और यहां से हम लोग जा रहे हैं पीसे पश्चम वाले गेट से हो हुआ है इसी पहाड़ी में बिलकुल टॉप में उपर है मता रहने का मुख्य मंदिर तो हम लोग फिर से पहुँच चुके मुख्य मंदिर में यह मुख्य प्रवेश द्वारे जहां से हम लोग बाहर निकल रहे हैं और सामने देखते भक्तों की संख्या बढ़ती जारी है तो हम जा रहे हैं मुख्य मंदिर में फिर दर्षन करनी के लिए और आपको भी दर्षन बढ़ता इंब में लगना पड़ रही है तब जाके हमारा निंबर आ है तो मिष्च करके दर्षन करने जाता है ये मुख्य मंदिर का जो प्रांगड है उपर से मैं आपको दर्शन करा रहा हूँ देखिए पूरा चारोत रख लोग ये लोग बैठे हुए हैं ये सब इंतजार में हैं पास्टान युद्धकेश क्योंकि बगवाल यूद्ध यहां पे खेला जाता है तो उस सब के इंतजा में लोग अभी से अपने जगेतर बैठ चुके हैं ये मुख्य मंदिर है मादा बाराही का आप देखें सुंदर्भवी रूप में इसको सजाया गया है और भक्त भारी संख्या में यहां पे हैं देखें उधर से लाइन लगी हुई है अभी आपना का थे आपना को आप देखें अप्चे के नहीं होगे है हो देखे कर सारे हैं तो अपहर कीशते को दर्शन करते हैं त smokes बहुत बढ़ी लैंद नागे इस तरफ है भाई भीत हूंए के करता आज मंदिर में बाहर से धर्शन कराइ जा रहा अंदर किसी कू प्रविश्न करने पर यहां से जोग जा रहे हैं वह बाहर से प्रशाद लेते हुए बाहर से भगवान के दर्शन करते हुए चल रहे हैं से आगया और ऐसा यहां बताया जाते हैं कि इस मंदिर में यहां पे माता रहने की एक सुर्ण प्रतिमा है जो कि सिर्फ और सिर्फ आज के दिन मतलब रक्षा बंदन के दिन इसको निकाला जाता है और उस दिन रक्षा बंदन के दिन इनको नए वस्त पहना जाता है और जो पुजारी इनको वस्त पहनाते हैं प्षोल पत्ती बात करके इस कारी को करता है अगर आखी खुली होंगी तो उनकी द्रश्टी चलिया ती ऐसा यहां पर माना जाता है तो आज उनके भवी दर्शन यहां पर होते हैं लेकिन अभी बाहर से ही दर्शन कराए जा रहे हैं तो मंदिर में पर इस नहीं मिल रहा है क् परिखे करके अंदर दर्शन करने जाएंगे तो सुबह से साम तक सारे भक्त दर्शन नहीं कर पहेंगे इसलिए मंदिर में व्यूस्त तैसी कि है कि बस बाहर से दर्शन करें और चलते रहें तो मंदिर दर्शन करने के पस्टा तुम लोग वापिस आचुछ यहीं खोली खान ग्राउन में और यहां पाप देख से चलने वाला है यह लोग यहां से जा रहे हैं ग्राउन की तरफ तो इनके साथ साथ चलते हैं ग्राउन में और आपको दिखाताओं में इनका छूली अं प्राउन में पारंपरिक पहनावे में और पारंपरिक बाती अंतरों के साथ में आप देख सकते हैं बहुत ही भाव्ब्य और अलोठिक नहां के छोली अंटे के दर्शन अंटे करें साथ चलते का सकते हैं प्राउन में ग कारईए चलते हैं issy जोपिक अग्याओं में आपको बाताई। देविदुरा मंदिर में पहले अस्ट बली दी जाती थी जिसमें छे बकरे होते थी और एक कटड़ा भेंसा होता था और साथी साथ में आठवाज होता था वो एक मनुष्य की बली दी जाती थी तो ऐसी प्रथा पहले चली थी मातारानी को एक मनुष्य की बली हर साल यहाँ पर हर मेले में दी जाती थी लेकिन एक बार ऐसा हुआ कि एक मातारानी की भक्त थी और ब्रद थी तो उनके बेटे का नंबर था उसमें बली का तो गाउं के लोग ऐसा टाई करते थे कि हर घर से मनुष्य हर साल चुना जाता था तो उस वक्त ÓC거든 एक ही बच्च था तो उनने प्राथना की गाउं वाल उसे और मतारानी से की मेरा एकी सहारा है अगर यहीचिंजाएगा तो फिर मेरा सहारा कून गपना भाएगा तो उनकी प्राथना सउनकरके गाउंवालो ने सोचा कि भ वाक्त आ रहे हैं ये सब ये पाशान युद्धि खेलने के लिए तयार होकर के आएं और इसके लिए इनको पीछे इस तपश्या करने होते हैं एक महने से इनको प्याज लहसुन सारा कुछ अवोईड करना होता है और वो सब अवोईड करने के बाद एक महने की तपश्या के आज इनका परिक्षे का दिन है और आज बेहने इनको राखी मात करके भेजती हैं यहाँ पर ताकि यह सही सलामत सुरक्षित अपने घर युद्ध से वापस लौट सके हैं पासाण युद्ध और बगवाल जो हैं काफी प्राचीन समय से यहाँ पर परमपरा चली आ रही है और हर साल मेले के दिन यह युद्ध भी आपर खेला आता है जिसमें चार टीमें होती हैं चार खाम यहाँ पर बने हुए हैं जो पारमपरिक तरीके से पहले से यह चले आ रह लगवाल जता है हैं और जब फुजारीजीड़ी के आदेश के अनुचार यहाँ पर रुप बेहड़ चुका होता है ट hen जलीटे में 2 दूग करके मिलती हैं 2 तरफों में दूसरे क्रब मेहत door प्रहार में जो चोटें आते हैं उस चोकां में एक मनिष्य के बराबर रख यहां पर बहता है और उस रख्य को जब मताराणि सुंगार करती हैं तो फिर पुजारी को संदेज देती हैं, उनको कुछ ऐसी प्रेमार देती हैं कि उनको वह रत्त मिल चुका है और युद्ध को रुका दिया जाए तो उसके बाद पुजारी उनके संक्यत के अनुसा इस युद्ध को रुकवा देता है और साथी साथ जो भक्ति इसमें चोटिल होते हैं वो उस चोट को मातारणी का प्रशाद स्वरूप स्विकार करते हैं और खुसी खुसी युद्ध करने के लिए आते हैं और अगर किसी को चोट भी लगती है तो उसको मातारणी का प्रसाद समझ करके अपना आपको भागिव पासान युद्ध पहले पत्थरों से होता था अभी इसको कुछ फ़लों से भी रिक्लेस किया है लेकिन आप देख सकते हैं पत्थर भारी संख्या में नेचे हैं ग्राउंड में अभी भी पड़े होगा है तो ये युद्ध पत्थरों का है और अभी पत्थर यहां पे चलते हैं फ़ैनली यहां से दर्शन करने के परशाद हम लोग लोट रहे हैं वापस घर के लिए और अभी भी भी भीड काफी है क्योंकि यहां से हम लोग जल्दी निकल लेंगे तो जल्दी घर कहेंगे ताकि पिंडी दर्शन भी और सार्षाद मातारेनिका जो मुख्य मंदिर है वहां भी बहुत ही भवी दर्शन हमें और लाखों की संख्या में आपने देखा लोग यहां पर आते हैं विसे इस रूप से रक्षय बंदन के पारों के मौके में कुगी इस बीच में यहां पर दर्शन होगा इस ईश्य स्टिव के और अब चैनल में नए है तो पी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आकर न्या ब्लॉग को जायेगा तो हमेशा से हमारे साथ ऐसे बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यूआज मिलते हैं नया ब्लॉग में तब तक के ल